अब यहाँ पे हमें देखना क्या है, लिस्ट के फंक्शंस देखने हैं। तो लिस्ट के फंक्शंस में आपके पास कई सारे फंक्शंस हैं, ठीक, और कुछ बिल्कुल सेम भी हैं उसके जैसे, ठीक है। इससे पहले दो तीन अलग और इंपॉर्टेंट बातें हैं, वो क्या है, यहाँ पे एक तो हम डिलीट के बारे में देख लेते हैं, डिलीट कैसे काम करता है। मान लीजिए x है आपका और x आपने दिया है कितना, अच्छा हाँ एक चीज और बतानी है इंपॉर्टेंट, one two three four and five suppose ये है, ठीक है। अगर मैं अब ऐसा कर दूं delete x of two, delete x of two कर दिया और उसके बाद अगर आप प्रिंट करेंगे किसको, x को, तो क्या प्रिंट होगा, one
One two one two four five
two four and five, है ना। तो डिलीट फंक्शन इस तरीके से काम करता है कि डिलीट के साथ आप कोई कुछ भी आइटम डिलीट कर सकते हैं, ठीक है, वो आइटम डिलीट हो जाएगा। आप चाहें तो एक रेंज पे भी डिलीट कर सकते हैं, मतलब स्लाइसिंग का उपयोग, जैसे स्लाइसिंग से अगर आप वैल्यू डाल, डला सकते हैं तो डिलीट भी तो कर सकते हैं। तो मान लीजिए अगर मैं ऐसा कर दूं, डिलीट क्या कर दे, कॉलन लगा के मान लो मैं कर दूं टू, इसका मतलब अब इस वाली लिस्ट में से किस किस को डिलीट कर देगा ये,
zero one.
और यहाँ पे एक्स भी तो लिखना पड़ेगा, जीरो और वन वाले को डिलीट कर देगा। अब अगर आप एक्स प्रिंट करके देखेंगे तो आपको आउटपुट क्या मिलेगी, फोर एंड फाइव मिलेगी। एक चीज और यहाँ पे होती है, अगर आप डिलीट कर देते हैं एक्स को, क्या कर देते हैं, डिलीट एक्स को, तो ये क्या कर देगा, लिस्ट के सारे एलिमेंट ही डिलीट कर देगा एंड लिस्ट को भी डिलीट कर देगा। इसके बाद अगर आप एक्स प्रिंट करने की कोशिश करेंगे तो एरर आएगी कि एक्स is not present. समझ में आ गई क्या बात? पहले इसको एक बार करके देख लेते हैं क्या है।
जी।
मान लीजिए आपने यहाँ पे क्या लिया, एक्स लिया, या ए ले ही रखा है, तो ए ऑफ क्या डिलीट कर लेते हैं, डिलीट ए ऑफ, और आपने क्या डिलीट किया, टू डिलीट कर लेते हैं। तो ए ऑफ टू डिलीट होने का मतलब जे डिलीट हो जाएगा, हो गया, बोलिए।
जी।
और फिर आप डिलीट कर लेते हैं किसको, ए ऑफ स्लाइसिंग लगा लेता हूं और मैंने डिलीट कर दिया थ्री से आगे के सारी चीजें, तो जीरो वन टू थ्री यानी आई और एन डिलीट हो जाएगा। आप प्रिंट करके देखेंगे तो आई और एन, वो एस और I N गायब हो गया, जीरो वन टू थ्री से आगे का सारा। क्लियर है ही ना?
Yes sir.
अगर आप यहाँ डिलीट ए लिख देते, ठीक है, अब अगर आप ए को प्रिंट करेंगे तो name A is not defined, है ही नहीं है। बात समझ में आ गई क्या?
जी।
अब ए इक्वल्स टू अगर आप one comma two comma three comma four comma five, एक और फंक्शन होता है ऐसे ही क्लियर फंक्शन, ठीक है, वो क्या कर देता है, क्लियर कर देता है सारे एलिमेंट्स। मान लो आपने क्लियर ए लिख दिया, ठीक, पहले ए प्रिंट करके देख लेते हैं, ए प्रिंट किया सारे आ गए। क्लियर फंक्शन भी होता है, क्लियर ए किया या सॉरी वो तो ऐसे यूज होंगे ना, ए डॉट क्लियर फंक्शन है तो क्लियर एल ई। अब देखो डिलीट क्या है, एक रिजर्व वर्ड है, है ना, डिलीट एक फंक्शन नहीं है, यहाँ पे क्लियर एक फंक्शन है, तो क्लियर फंक्शन यूज करेंगे तो ये क्या कर देगा, ए को क्लियर कर देगा। अब अगर आप ए प्रिंट करेंगे ना तो क्या आ रहा है, ब्लैंक। डिफरेंस क्या हो गया डिलीट और इसमें, जैसे आ सकता है ना यार ये चीज पेपर में, डिलीट क्या करता है, लिस्ट को भी डिलीट कर देता है, जबकि ये लिस्ट को डिलीट नहीं करेगा, ए लिस्ट रहेगी लेकिन उसके एलिमेंट्स को सारों को डिलीट कर देगा।
डिलीट में शो नहीं करता लिस्ट बी शो कर रहा है।
क्लियर हुई बात? <clears throat> अब शायद इसके अंदर फंक्शन है, वैल्यू भी पास कर सकते हैं, नहीं कर सकते तो पता चल जाएगा, है ना।
जी।
ए डॉट क्लियर,
इसमें फंक्शन वो भी है, इनपुट भी है इसमें और एक्सटेंड है।
क्लियर के अंदर क्लियर टेक्स नो आर्गुमेंट एक दे रखा है, तो क्लियर का काम सिर्फ क्या है, स्क्रीन को जैसे वो क्लियर करते थे ना, clear screen C L R S C R, ऐसे ही इसका काम है कि क्लियर क्या करेगा, सिर्फ इसको क्लियर कर देगा। ओके, क्या कह रहे हो आप?
जी। मैं कह रही हूँ इसमें फंक्शंस हैं, एक्सटेंड है फंक्शन, इनपुट है फंक्शन।
बहुत सारे फंक्शन है इसमें, करेंगे वो लाइन बाय लाइन, बट मैं दो तीन जैसे जैसे डिलीट अच्छी चीज थी, है ना, डिलीट एक फंक्शन भी नहीं है इसलिए पहले बता दिया।
हाँ जी। हम्म, जी।
तो फंक्शंस इसके करेंगे, एक आध बात जो जैसे रह गई, जैसे एक बात ये रह गई, आप मान लो मैंने आकांक्षा ये लिख रखा है A dot A equals to मैंने लिख दिया वन कॉमा मतलब one comma two comma three comma four comma five मैंने लिख लिया। ओके, अब अगर मैं ये लिख दूं B equals to A, what will happen?
जी। B equals to A, तो that means कि बी भी जो है वो एक लिस्ट बन, मतलब लिस्ट बन जाएगी।
B भी एक लिस्ट बन जाएगी, आप प्रिंट करके देखेंगे तो ये भी प्रिंट हो जाएगा, है ना। अब आकांक्षा यहाँ पे मैं तुमसे ये पूछता हूं, मान लो मैं बी ऑफ टू में अगर कुछ डालना चाहूं, मान लो मैंने डाल दिया 200, तो अगर मैं बी को प्रिंट करूंगा तो क्या प्रिंट होगा?
जी। वन टू दो सौ फोर फाइव,
हो गया। अगर मैं ए को प्रिंट करूंगा क्या होगा?
one two three four five.
इसमें भी आएगा वन टू दो सौ फोर फाइव।
ऐसा क्यों?
ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए, जब मैंने आपको म्यूटेबल इम्यूटेबल वो सारी चीज बताई थी, आपको क्या बताया था, जब अगर मान लीजिए आपने लिख रखा है ए बराबर दस, बी बराबर आपने
ऐसे तो सर।
जी।
लिख रखा है मान लीजिए पंद्रह, सी बराबर मान लो कुछ भी लिख रखा है एट, तो आपको पता है मेमोरी में बहुत सारे ब्लॉक्स हैं, ऐसे ही तो चल रहा है इसमें खेल, बहुत सारे ब्लॉक्स हैं, कहीं कहीं ब्लॉक्स हैं, ऐसे ऐसे मतलब वो बहुत सारे पड़े हैं।
जी।
ए मान लो कहाँ पे आ गया, मान लो ये दस है, ए इसको पॉइंट कर रहा है, मान लीजिए ये पंद्रह है, बी इसको पॉइंट कर रहा है, और सी कहीं एट इसको पॉइंट कर रहा है, है ना। अगर मैं ये लिख दूं A equals to C, it means what, इसका मतलब ये नहीं होता जैसे वैसी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में तो चेंज होता था कि ए के अंदर क्या आ जाएगा, सी की वैल्यू that means eight आ जाएगी, लेकिन यहाँ पे ये काम नहीं होता।
हाँ जी, ये जाके पॉइंट हम्म हम्म, हाँ जी।
यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे आपका ए अब इसको पॉइंट ना करके इसको पॉइंट करेगा।
ए हाँ जी। जी।
तो जब आपने लिस्ट में किया है ना, तो उसने भी इसको इसकी कॉपी, मतलब दोनों इस सेम, जहां पे मान लो आपने क्या लिखा A equals to one two three four five, तो मान लो ऐसे करके कई सारे ब्लॉक थे, अब ये कोई ब्लॉक है जिसमें one two three four five आया, इसको कौन पॉइंट करने लग गया?
जी।
ए। ऐसे और भी ब्लॉक्स बने हुए हैं मान लो, है ना। अब आपने फॉर एग्जाम्पल क्या किया, अगर आपने b इक्वल्स टू ए लिख दिया, it means कि b भी अभी c को पॉइंट कर रहा है। तो अब आप a में चेंज करो या b में चेंज करो, चेंज किसमें हो रहा है?
अच्छा, ओके।
दोनों में हो रहा है, समझ में आई?
हम्म हम्म हम्म।
और आप इस चीज को वेरीफाई कर सकते थे किस चीज के थ्रू, आईडी फंक्शन के थ्रू। तो आप आईडी ऑफ ए लिखेंगे तो भी आप देख सकते हैं जो भी आ रही है, आईडी ऑफ बी लिखेंगे तो भी आपको सेम ही मिल जाएगी। समझ में आ गई बात कि नहीं?
जी। ठीक है सर।
तो यानी अगर आप इक्वल टू से करते हैं ना कभी भी किसी भी किसी भी चीज में कर लो, तो वो कैसी कॉपी क्रिएट करता है उसकी डुप्लीकेट कॉपी, मतलब both will point to the same location. But if you are creating like suppose आप इसको लिख दो x इक्वल्स टू, मैं लिख देता a, मैंने x में क्या डाला है a, तो x भी इसकी कॉपी बन जाता। बट अगर मैं लिस्ट फंक्शन के थ्रू करता हूं, किससे करता हूं, लिस्ट फंक्शन से, तो अब x एक अलग कॉपी बनेगा। मान लीजिए आप आईडी ऑफ, हाँ अलग लिस्ट बनेगी, तो आप आईडी ऑफ x देखेंगे आपको दिख रहा होगा बिल्कुल अलग लोकेशन पे इसने स्टोर किया है।
जी, लिस्ट बनेगी।
और आप आईडी ऑफ एक्स ए अभी देखेंगे तो ये वही आ रही है जो पहले आ रही थी, ठीक है। अब अगर इसके अंदर आप चेंज कर भी दें, मान लीजिए आकांक्षा मैं कर रहा हूं बी ऑफ जीरो में आप डाल रहे हो, बी ऑफ जीरो में आपने डाल दिया जीरो, ठीक है। और सेम आपने क्या किया, मान लीजिए किसमें क्रिएट किया था हमने, एक्स में, एक्स ऑफ वन में डाला है जीरो, ओके।
जी।
अब अगर आप प्रिंट कर रहे हैं ए को, तो ए की पहली लोकेशन पे बी पे पहले से डाला था, ए के अंदर भी वो चेंज रिफ्लेक्ट करेगा, ठीक है।
हो जाएगा।
लेकिन जो एक्स के अंदर डाला था वो एक्स ऑफ वन पे, ये नहीं है कि ये भी रिफ्लेक्ट हुआ हो, ठीक है। अगर आप एक्स को करते तो एक्स उसकी इंडिपेंडेंट कॉपी थी, तो जो पहले क्रिएट हुआ था, देखो पड़ा क्या था एक्स के अंदर, ये गया था वन टू दो सौ चार पांच, तो इसने एक्स ऑफ वन में अपडेट किया तो एक्स ऑफ वन में केवल अपडेट हुआ है।
वन टू टू।
तो ये कैसी कॉपी बनी है, इंडिपेंडेंट कॉपी बनी है। मेरे ख्याल से समझ में आ गई होगी।
जी।
तो ये फंक्शन नहीं थी, मतलब ये जनरल बात थी, तो लिस्ट के बारे में ये भी चीज हमें पता होनी चाहिए, ठीक है। अगर आपको सेपरेट
थोड़ा सा अलग कॉन्सेप्ट है फिर इसका।
किसका,
इसमें थोड़ा सा अलग है, मतलब हर चीज सेम नहीं है, like C C plus plus.
हाँ मैं वही, और सिर्फ यही चीजों वाला डिफरेंस है जो मैंने ये चीज, जैसे अब ये इंटीजर हो या कोई चीज हो, ये म्यूटेबिलिटी का कॉन्सेप्ट है ही क्यों यहाँ पे, क्योंकि अगर सेम पॉइंट को लोकेशन को पॉइंट कर रहे हैं, अभी ये दोनों सेम को कर रहे हैं तभी तो काम होगा, और वो वो कहीं पे भी कर रहे थे तो वो सेम लोकेशन पे हम क्रिएट करा लेते हैं, इसलिए लिस्ट फंक्शन से आपकी कैसी कॉपी बनेगी। अब अगर मैं ऐसा कर देता, मतलब यहाँ पे y इक्वल्स टू मैं a कर दूं, तो यहाँ पे क्या होगा, मान लो कि एक ब्लॉक अलग से क्रिएट होगा, उस ब्लॉक के अंदर क्या जाएगा, one two three four and five, और जो y है वो इसको पॉइंट करेगा। अब ये दोनों ब्लॉक्स अलग है, समझ गए। और sorry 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 ए नहीं, list of a लिखेंगे, लिस्ट ऑफ ए, लिस्ट ऑफ़ ए अगर ऐसा आप लिखेंगे तब अलग होगा।
नहीं, क्यों y equals to a करेंगे तो y, हाँ। हाँ जी।
तो ये तीनों चीज़ करके दिखा दी, मान लो कि अब हमारा a equals to one two three four five हो गया, ये ब्लॉक्स हैं, तब ये ऐसे क्रिएट होंगे, ठीक है?
जी।
तो ये वाला काम हो गया और डिलीट का काम हो गया, ठीक है?
जी।
डिलीट में एक्स को भी डिलीट कर देगा और डिलीट के साथ आप क्लियर भी कर सकते हैं। मान लीजिए मैं यहाँ छोटा सा क्लियर भी लिख देता हूँ। तो मान लो ए में क्या लिखा था? वन टू एंड थ्री अगर आप क्या कर दें? ए डॉट और क्लियर क्या है फ़ंक्शन है?
क्लियर ए।
तो ए डॉट क्लियर कर देंगे एंड then ए को प्रिंट करने की कोशिश करेंगे तो आपको क्या मिलेगा? ब्लैंक मिलेगा। क्लियर?
जी।
तो ए क्लियर में बट ए प्रेजेंट है। तो difference between delete and clear अगर आप लिखें तो डिलीट एक फ़ंक्शन है, वो डिलीट जस्ट एक कीवर्ड है और क्लियर क्या है? एक फ़ंक्शन है। और डिलीट कीवर्ड बहुत सारी चीज़ों के साथ यूज़ होगा अभी, आगे और भी चीज़ों के साथ होता है। तो डिलीट और क्लियर समझ में आ गया क्या? जबकि क्लियर क्या करेगा?
जी।
उसकी एग्जिस्टेंस को खत्म नहीं करेगा, डिलीट उसकी एग्जिस्टेंस को भी खत्म कर देगा अगर आप सिंगल को लिखेंगे तो। मेरे ख्याल से बात क्लियर हो गई होगी और ज़्यादा की ज़रूरत है नहीं। ठीक, अब इसके बाद आपके पास सेम अगर हम फ़ंक्शंस पे आ जाएँ तो आपके पास फ़ंक्शंस इसके अंदर कौन कौन से होंगे?
हाँ जी सर।
फ़ंक्शंस हैं इसके अंदर, एक इंडेक्स फ़ंक्शन इसके अंदर होता है। अब देखो फ़ंक्शन है आपके पास, इसके अंदर मान लो एक इंडेक्स फ़ंक्शन है। तो इंडेक्स फ़ंक्शन मतलब अगर ए मान लिया आपने क्या है, one two three and four and five, ठीक है। अब आप इंडेक्स चेक कर रहे हैं, किसका चेक करेंगे इंडेक्स? मान लो अगर मैं लिखता हूं कि क्या ए डॉट इंडेक्स, और किसका इंडेक्स चेक कर रहे हैं आप? मान लीजिए थ्री का, तो थ्री का इंडेक्स क्या दे देगा ये आकांक्षा?
4।
अच्छा टू, तो ये दे देगा टू।
टू।
अब ए डॉट इन, हाँ, अब अगर ए डॉट इंडेक्स आप चेक करना चाह रहे हैं किसका, नाइन का, वो इसके अंदर प्रेजेंट नहीं है, तो ये देगा एरर।
अच्छा, ओके सॉरी। हाँ, ठीक है। तो ये एरर।
एरर।
मैंने आपको बताया था पॉजिटिव नेगेटिव नहीं देता है, फाइंड करने में दे सकता है, क्योंकि फाइंड, देखो आकांक्षा दो चीजें, मैं यहाँ पे क्या चेक करना चाह रहा हूं, किसी एलिमेंट का इंडेक्स, ठीक है।
जी। जी।
वहाँ पे फाइंड क्या करता है, वो एलिमेंट किस इंडेक्स पे है वो ढूंढ के हमें बताता है। तो वो इंडेक्स पॉजिटिव हो सकता है, नेगेटिव हो सकता है, है ना। अब अगर मैं नेगेटिव कह दूं तो हमें पता चल जाएगा यार ये एलिमेंट यहाँ पे प्रेजेंट है, उल्टा भी तो काउंट हो जाएगा।
जी। जी।
तो फाइंड में चूँकि वो आगे आगे ढूंढ रहा है सिर्फ, तो फाइंड में आगे ढूंढ रहा है तो कभी भी नेगेटिव वैल्यू हो नहीं सकती। तो फाइंड में, इसलिए फाइंड में अगर वो नहीं मिलता है तो फाइंड क्या दे देता है, नेगेटिव रिटर्न कर देता है।
तो भैया इंडेक्स में हम नेगेटिव वैल्यू कैसे निकाल सकते हैं?
काउंट को नहीं, काउंट यार इंडेक्स तो नेगेटिव भी होता है ना।
नहीं होता तो है बट अ, ऐसे मतलब क्या सिनेरियो बनेगा कि नेगेटिव दे?
हाँ, जैसे अगर मैं फाइंड कर रहा हूं, फाइंड फंक्शन क्या करता है, आगे ढूंढ रहा है, है ना।
जी।
इंडेक्स फंक्शन क्या है, इंडेक्स ढूंढ रहा है, आगे ढूंढ रहा है, पीछे ढूंढ रहा है, नहीं पता है, है ना। अब ये क्या कर रहा है, अब इंडेक्स की वैल्यू तुम सोचो, अगर मैं कह दूँ, मतलब किसी ने इंडेक्स से आंसर दिया, फॉर एग्जांपल जिसको पाइथन में सिर्फ ये पता है लिस्ट की मैं इंडेक्सिंग सिखा दूँ, मैं उससे कह दूँ भाई माइनस टू पे प्रेजेंट है या माइनस वन पे प्रेजेंट है, तो वो क्या समझेगा, यहाँ पे प्रेजेंट है।
जबकि अगर आप एरर दे देंगे इसका मतलब ये एलिमेंट ही इसके अंदर प्रेजेंट नहीं है।
जी।
अब देखो रीजन उन्होंने क्या रखा है, ऐसे तो कि इसे भी ऐसा मान लेते फाइंड की तरह कि केवल लेफ्ट से ढूंढ रहे हैं, माइनस वन ही रख लेते, बट अब जो चीज बनी हुई है उसको आपको अपने दिमाग में कोई ऐसा लॉजिक सेट करना पड़ेगा जिससे पेपर में आप गड़बड़ ना करें। समझ में आई बात?
जी।
मुद्दा ये नहीं है कि ये क्यों दिया, अब मान लो ये चीज तो दे दी उसने, जिसने फंक्शन बनाया है तो उसने दिया जो दिया है ना, बट उसने ऐसा क्यों दिया, अगर हम उसके पीछे थोड़ा सोचने की कोशिश करेंगे शायद हमें ये आंसर्स मिल जाएंगे।
<chuckles> हाँ जी। नहीं अ
लाइक काउंट में जितनी मिल गए भाई, मिलने का मतलब एटलीस्ट एक तो मिला, तो यानी जीरो रिटर्न करने का मतलब एक बार भी नहीं मिला।
जी।
फाइंड करने का मतलब किस लोकेशन पे मिला वो लोकेशन मिल जाएगी, तो जीरो पे मिल सकता है, वन पे, टू पे, थ्री पे। माइनस वन पे मिलने का मतलब मिला नहीं, ऐसा भी हम मान सकते हैं, है ना। फिर इंडेक्स, चूंकि नाम इंडेक्स में ना, इंडेक्स से ही, जैसे अगर कोई बच्चा पढ़ेगा तो इंडेक्स का मतलब उसे शुरू में हमने इंडेक्सिंग समझा दी, फॉरवर्ड इंडेक्सिंग, बैकवर्ड इंडेक्सिंग। अब इंडेक्सिंग में अगर नेगेटिव रिटर्न करेगा ना वो, तो बच्चा समझेगा वो माइनस वाले पे है, ये सोच के उसने बनाया होगा, I think सो।
okay. हुँ, हुँ, हुँ।
लेकिन इंडेक्स में अगर एरर दे देगा that means वो समझ जाएगा भाई साहब है ही नहीं है, ठीक है।
जी।
<clears throat> इसके बाद दो फंक्शन और होते हैं, एक फंक्शन होता है अपेंड और एक फंक्शन होता है एक्सटेंड, ठीक है।
हाँ जी,
अपेंड क्या करता है इसके अंदर, अपेंड ऐड कर देता है। मान लीजिए जैसे आपने ए कर रखा था और मैं ए डॉट अपेंड कर दूंगा, ठीक है, और मैंने मान लीजिए लिख दिया 300। अब इसके बाद अगर आप ए को प्रिंट करते तो आपको आ जाता 1 2 3 4 5 एंड 300।
2 जी, जी।
अपेंड क्या करता है, सबसे लास्ट लोकेशन पे अपेंड कर देता है। बट अपेंड और एक्सटेंड में ये डिफरेंस है, ये केवल ओनली वन वैल्यू को अपेंड कर सकता है। अपेंड करने का मतलब यही होता है केवल एक जोड़ना, और एक्सटेंड करने का मतलब क्या होता है, एक्सटेंड करने का मतलब होता है कित, कितना भी आप इसके अंदर ऐड कर सकते हैं।
ये पूरी लि लिस्ट को हाँ, पूरी लिस्ट भी डाल सकते हैं।
तो एक्सटेंड जब भी आप करेंगे ना तो एक लिस्ट को दूसरी लिस्ट से एक्सटेंड करेंगे। दूसरी लिस्ट का मतलब अगेन आकांक्षा, दूसरी चीज क्या होनी चाहिए, आइटरेबल होनी चाहिए।
जी।
तो इसमें क्या होना चाहिए, आइटरेबल होना चाहिए।
हाँ जी।
जैसे इसको आप करके देख लेते हैं, ये लास्ट ही करते हैं, इसके बाद के फंक्शंस बाद में ले लेंगे। मान लीजिए ए इक्वल्स टू मैंने लिख लिया one comma two comma three, okay,
ये है तो हमारे पास ए और ज़ेड आपने डिफाइन किए हुए थे।
कोई बात नहीं, अब दोबारा उसको छोटा सा बना लिया ना, ए डॉट अपेंड हमने कर लिया और यहाँ पे मैंने दे दिया 200।
हुँ, हुँ।
अगर आपने ये किया और ए को प्रिंट किया तो 1 2 3 और 200 आ जाएगा, यहाँ तक कोई समस्या नहीं है।
जी।
लेकिन अगर आप ऐसा कर लें कि ए डॉट और मैं क्या रख दूं यहाँ पे अपेंड में ए डबल पी एन डी और यहाँ पे मैंने लिख दिया टू कॉमा थ्री, अगर आप दो वैल्यू दे रहे हैं तो ये एरर दे देगा आपको कि append only takes one argument, और आप कितने आर्गुमेंट दे रहे हैं, दो।
एक्स।
लेकिन ये काम आप एक्सटेंड में अगर करते ए डॉट एक्सटेंड और मैंने यहाँ पे लिख दिया two comma three, will it work?
जी। हाँ जी।
नहीं वर्क करेगा। मैंने आपको बताया इसमें क्या देना पड़ेगा, आपको आइटरेबल देना पड़ेगा।
अच्छा क्योंकि ए लिस्ट हाँ, लिस्ट देनी पड़ेगी।
जैसे कि <clears throat> देख आकांक्षा, यहाँ पे टू और थ्री है और टू और थ्री दोनों क्या है, इंटीजर है। और अगर ये दोनों इंटीजर है, क्या इसमें कोई जीरो इंडेक्स वन इंडेक्स वाला कॉन्सेप्ट है?
हुँ, हुँ।
नहीं है।
नहीं।
तो वो डालेगा कैसे? ये सेम काम स्लाइसिंग वाला है, this is same like slicing. यहाँ पे एरर दे देगा ये, समझ में आ रही है?
जी।
अगर आप इसको ऐसा कर देते ए डॉट, या तो आप क्या लगा देते दो बार ये, क्या दो बार ब्रैकेट, तब ये काम कर लेता, वरना यहाँ पे इसको लिस्ट बना ले, टू कॉमा थ्री मैंने लिख दिया, तो दूसरी चीज क्या होनी चाहिए, लिस्ट होनी चाहिए। अब टू थ्री आपने लिख दिया, अब ये काम करेगा और दो सौ के बाद टू थ्री ऐड कर देगा। <clears throat> और ऐसा जरूरी नहीं है दूसरी चीज मतलब दो ही एलिमेंट ले, ये एक को भी जोड़ देगा, मगर देना उसको किसकी फॉर्म में पड़ेगा, इंडेक्स की टर्म्स में। बात समझ में आ रही है?
अगर हम भैया ब्रैकेट में भी डालें तो मतलब ये टपल भी ले लेता है ना? ये खाली लिस्ट लेगा?
<clears throat> लिस्ट क्या है, स्ट्रिंग भी ले लेगा, टपल भी ले लेगा। फिर ये इंटीजर मान, अब देख फिर एरर क्यों आई, अब तुम कहोगे टपल क्यों नहीं लिया सर, आप तो टपल कह रहे हैं, ये इसलिए नहीं लिया, टपल सिंगल एलिमेंट से भी आप टपल बनाते हैं तो आप कॉमा देते हैं।
हाँ, क्योंकि उसने नहीं वो कॉमा आएगा ना, हाँ जी।
अब ये वर्क करना चाहिए हंड्रेड परसेंट, जैसा मुझे लगता है, कर दिया और यहाँ पे टू आ गया। ठीक है, आप चाहे तो यहाँ पे स्ट्रिंग भी दे सकते थे। ठीक है, मैंने स्ट्रिंग दी और यहाँ पे मैंने स्ट्रिंग अगर मैं दे रहा हूं और मैंने दे दिया राजू, ठीक है, अब अगर मैं इसको दे रहा हूं तो आपको क्या आउटपुट आएगा, वन टू थ्री दो सौ टू थ्री टू एंड देखो इसका मतलब हाँ आइटरेबल है ना ये, तो वो इंडेक्स के अकॉर्डिंग, देखो सिंपल कॉन्सेप्ट, यही काम उस स्लाइसिंग में है और यही काम यहाँ पे है।
जी। तो आर ए जे यू अलग-अलग।
जब आप इसके अंदर कोई चीजें डाल रहे हैं ना तो वो इंडेक्स वाइज डालेगा, तो चीज ऐसी होनी चाहिए जिसके अंदर इंडेक्स प्रेजेंट हो। बिल्कुल सिंपल बात है, इसमें कोई कठिन नहीं है जिसमें दिमाग घूम रहे, ठीक है।
जी।
तो आर एक जगह जाएगा, यू एक जगह, जे एक जगह और ये एक जगह। मेरे ख्याल से क्लियर हो गई होगी बात
हाँ जी।
आकांक्षा, क्लियर हिना?
हाँ जी, भैया।
अब अगर मैं ऐसा भी होता ना बी इक्वल्स टू कोई और लिस्ट होती टू कॉमा थ्री, ठीक है, आप ऐसा भी कर सकते थे ए डॉट एक्सटेंड, या अगर मैं बी डॉट एक्सटेंड करता और ए को पास करता तो यानी बी के पीछे किसको जोड़ रहे हैं आप, ए को, तो बी में टू थ्री और उसके बाद वन टू थ्री और ये सारी तमाशे आ जाते हैं अगर आप बी को प्रिंट कर रहे होते तो।
हाँ जी सर, क्लियर है। एक को। जी।
ठीक है सर।
बात समझ में आई? और देखो यहाँ पे ये काम जो हो रहा है ना वो इसी के अंदर हो रहा है, मतलब बी में एक्सटेंड कर रहा है वो ए को।
जी।
These things does not return anything. मान लो अगर मैं ऐसा कर दूं ना कि x इक्वल्स टू, मैं दोबारा से ये लिख दूं, तो दोबारा ये लिखने का मतलब दोबारा एक्सटेंड कर देगा इसमें एक बार और।
जी।
अब अगर मैं बी को प्रिंट करूंगा तो देखो कितनी लंबी चौड़ी कहानी आ गई। अगर मैं एक्स को प्रिंट करूंगा तो नल आएगा, क्यों? क्योंकि एक्स क्रिएट हो ही नहीं पाया।
समझ रहे हो? क्योंकि जब ये रिटर्न ही नहीं करता कुछ नल वॉइड, कुछ भी रिटर्न कर ही नहीं रहा, तो एक्स के अंदर कुछ भी नहीं जाएगा। बात समझ में आएगी ना? ये ना कि ब्लैंक लिस्ट रिटर्न कर दी या कुछ रिटर्न कर दिया, कैसा बना है?
जी।
नन टाइप का। This is important again. जब इसने कुछ रिटर्न ही नहीं किया, अब आप सोचो चल यार इंटीजर <laughs> मतलब कुछ रिटर्न कर रहा है, दोनों लिस्ट पे काम हो रहा है, तो एक्स को ब्लैंक लिस्ट ही बना देता। मगर भाई जब उसने कुछ रिटर्न ही नहीं किया तो that means क्या रिटर्न किया आकांक्षा? नन।
डन।
इसलिए एक्स में जब आपने एक्स प्रिंट किया तो कुछ नहीं प्रिंट हुआ, टाइप ऑफ एक्स देख के आप ये चेक कर पाए कि ये किस तरीके का है, नन टाइप का है। तो देखो अपेंड हो गया, एक्सटेंड हो गया। अब दो चार सिंपल हैं, मतलब जो पॉप वॉप ये कर लेंगे बाद में, ओके।
जी।